नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Nitish cabinet की बैठक में हुए कई बड़े फैसले। Bihar पुलिस दरोगा भर्ती परीक्षा का डेट आया सामने। आज से पढ़ाना शुरू किए एक लाख से नए शिक्षकों ने। tunnel में फंसे Bihar के पांच मजदूरों को लेकर आई बड़ी अपडेट। गौतम गंभीर की आईपीएल में कोलकाता नाइट राइडर्स में हुई वापसी। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Nitish cabinet की बैठक में हुए कई बड़े फैसले। आज Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा बुलाई गई कैबिनेट की बैठक में कई महत्वपूर्ण फैसले लिए गए, जिसके तहत कैबिनेट की ओर से चार फीसदी महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी के प्रस्ताव को पास कर दिया है। दरअसल सीएम नीतीश के द्वारा एक्स पर पोस्ट कर लिखा गया है कि देश में पहली बार Bihar में जाति आधारित गणना का काम कराया गया है। जाति आधारित गणना के सामाजिक, आर्थिक एवं शैक्षणिक स्थिति के आंकड़ों के आधार पर अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग और सामाजिक रूप से कमजोर तबकों के लिए आरक्षण सीमा को बढ़ाकर पचहत्तर प्रतिशत कर दिया गया है। Bihar में लगभग चौरानवे लाख गरीब परिवार के एक सदस्य को रोजगार हेतु दो लाख रुपए तक की राशि किस्तों में उपलब्ध कराई जाएगी। तिरसठ हजार आठ सौ पचास आवासहीन एवं भूमिहीन परिवारों को जमीन क्रय के लिए दी जा रही साठ हजार रुपए की राशि की सीमा को बढ़ाकर एक लाख रुपए कर दिया गया है। साथ ही इन परिवारों को मकान बनाने के लिए एक लाख बीस हजार रुपए दिए जाएंगे। जो उनतालीस लाख परिवार झोपड़ियों में रह रहे हैं उन्हें भी पक्का मकान मुहैया कराया जाएगा, जिसके लिए प्रति परिवार एक लाख बीस हजार रुपए की दर से राशि उपलब्ध कराई जाएगी। सतत जीविकोपार्जन योजना के अंतर्गत अत्यंत निर्धन परिवारों की सहायता के लिए अब एक लाख रुपए के बदले दो लाख रुपए दिए जाएंगे। इन योजनाओं के क्रियान्वयन में लगभग दो लाख पचास हजार करोड़ रुपए की राशि व्यय होगी। आज से पढ़ाना शुरू किए एक लाख से अधिक नए शिक्षकों ने। आज से यानी कि 22 नवंबर से Bihar के साठ हजार से अधिक सरकारी स्कूलों में करीब एक लाख नए शिक्षकों के द्वारा पढ़ाना शुरू कर दिया गया है। बता दें कि सभी शिक्षक बीपीएससी शिक्षक बहाली के प्रथम चरण की परीक्षा में सफल होकर आए हैं। बता दें कि शिक्षकों के द्वारा शिक्षा विभाग की ओर से आवंटित किए गए स्कूलों में योगदान दिया गया है। मालूम हो कि योगदान दिए शिक्षकों को लेकर विस्तृत रिपोर्ट विभाग के द्वारा सभी जिलों से मांगी गई है। हालांकि इन सबके बीच शिक्षा विभाग के द्वारा अब तक आधिकारिक रूप से यह रिपोर्ट जारी नहीं किया गया है कि आज से कुल कितने शिक्षकों के द्वारा राज्य के सरकारी स्कूलों में अपना योगदान दिया गया है। Valmikinagar पहुंचा Siberian पंछियों का झुंड। भारत नेपाल सीमा पर स्थित हंडक बराज के जलाशय में इन दिनों प्रवासी पक्षी पानी में डुबकी लगाकर सबका ध्यान अपनी ओर खींच रहे हैं। बता दें कि मेहमान पंछियों के यहां पहुंचने से वीटीआर की सुंदरता में चार चांद लग रहे हैं। वहीं इन पंछियों का शिकार न हो इसके लेकर वन विभाग के द्वारा गश्ती भी बढ़ा दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि साइबेरिया में भयंकर ठंड से बचने के लिए हजारों किलोमीटर की यात्रा कर प्रवासी पक्षी प्रत्येक वर्ष Valmikinagar आते हैं। पक्षी विशेषज्ञों के अनुसार यह पक्षी हजारों किलोमीटर दूर तकरीबन तीन से चार माह में यहाँ पहुंचते हैं। इन पंछियों का यहाँ आना अक्टूबर महीने में शुरू हो जाता है, जो कि नवंबर के अंतिम सप्ताह तक चलते रहता है। वहीं इस दौरान पक्षी यहाँ मार्च तक रहते हैं और फिर धीरे-धीरे पलायन करने लगते हैं। मालूम हो कि शीतकालीन में यहाँ पर ये पक्षी अपने वंश की वृद्धि करते हैं।
स्कूलों से गायब अंठावन शिक्षकों का वेतन बंद। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करते हुए बिना सूचना अनुपस्थित रहने के कारण मुजफ्फरपुर जिला शिक्षा अधिकारी अजय कुमार सिंह के द्वारा कार्रवाई करते हुए जिले के पंद्रह प्रखंडों के अंठावन शिक्षकों के वेतन को बंद कर दिए गए हैं। बता दें कि इस संबंध में डीईओ के द्वारा संबंधित शिक्षकों, डीडीओ और हेडमास्टर को निर्देश जारी कर दिया गया है। मालूम हो कि सभी अंठावन शिक्षक जिनके वेतन को बंद किया गया है वो बिना किसी सूचना के छह अक्टूबर से चार नवंबर के बीच स्कूल में अनुपस्थित थे। वहीं इनमें से कई शिक्षक ऐसे भी हैं जो लगातार 15 से 22 दिनों तक स्कूलों में अनुपस्थित थे। ऐसे में डीईओ के द्वारा इन सभी शिक्षकों को तीन दिनों के भीतर साक्ष्य आधारित स्पष्टीकरण कार्यालय को उपलब्ध कराने का निर्देश दिया गया है। वहीं अगर इनके द्वारा स्पष्टीकरण नहीं मिलता है तो इन पर विभागीय कार्रवाई की जाएगी। Bihar पुलिस दरोगा भर्ती परीक्षा का डेट आया सामने। अगर आप भी Bihar police service selection commission की तरफ से आयोजित किए जाने वाले Bihar दरोगा भर्ती परीक्षा में भाग लेने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि यह परीक्षा कब आयोजित की जाएगी इसकी तारीख सामने आ चुकी है, जिसके तहत इसके लिए परीक्षा 17 दिसंबर 2023 को आयोजित की जाएगी। वहीं इसके लिए एडमिट कार्ड 1 दिसंबर 2023 को जारी किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस भर्ती के तहत कुल एक हजार दो सौ पचहत्तर दरोगा के पदों को भरे जाएंगे। इस भर्ती के लिए दो चरणों में परीक्षा आयोजित की जाएगी, जिसमें से पहले चरण की परीक्षा 200 अंकों की होगी। इसमें सफल होने के लिए 30% से ज्यादा के अंक हासिल करने होंगे। हड़ताल पर गए डॉक्टरों को नहीं मिलेगी इतने दिन की सैलरी। बीते दिन मंगलवार को Bihar स्वास्थ्य सेवा संघ के आह्वान पर चिकित्सकों के द्वारा अपने एक दिन का कार्य का बहिष्कार किया गया था, जिसको लेकर स्वास्थ्य विभाग के द्वारा हड़ताली चिकित्सकों पर नो वर्क नो पे लागू करने का निर्णय लिया गया है। बता दें कि इसके तहत हड़ताली चिकित्सकों को एक दिन का वेतन नहीं देने का निर्णय लिया गया है। मालूम हो इस संबंध में विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत के द्वारा राज्य के सभी मेडिकल कॉलेज के प्राचार्य, अधीक्षक व सभी सिविल सर्जन को पत्र भेज दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते दिन चिकित्सकों के द्वारा यह हड़ताल पूर्णिया में डॉक्टर राजेश पासवान पर हुए जानलेवा हमले को लेकर किया गया था। दरअसल डॉक्टर राजेश पासवान पर एक मरीज के परिजनों के द्वारा हमला किया गया था, जिसकी मौत डॉक्टर के क्लिनिक में हो गई थी। इस हमले में डॉक्टर घायल हो गए, जिसके बाद उन्हें इलाज के लिए पटना लाया गया। हालांकि विभाग के इस निर्णय को लेकर संघ के अपर महासचिव के द्वारा कहा गया कि जान जोखिम में डालकर डॉक्टर अपना कार्य नहीं कर सकते। अगर सरकार एक दिन का वेतन काटती है तो संघ पांच दिनों तक कार्य बहिष्कार करने को तैयार है। Bihar के इस जिले में तीस हजार से ज्यादा बच्चों के स्कूल से नाम कटे। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा बिना सूचना के स्कूलों से गायब रहने वाले सारण जिले में पहली से बारहवीं तक के करीब तीस हजार एक सौ निन्यानवे छात्र छात्राओं के नाम को काट दिए गए हैं। बता दें कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा बिना किसी सूचना के लगातार गैर हाजिर रहने वाले बच्चों के नाम काटने के निर्देश दिए गए थे। ऐसे में अब इन छात्रों पर शिकंजा कसने की तैयारी की जा रही है। बता दें कि नए विभागीय आदेश के तहत अब इन छात्रों को मिलने वाली विभिन्न योजनाओं की राशि पर भी लगाम लगाने की तैयारी हो रही है। इसके तहत जिन बच्चों का नाम काटा गया है उन बच्चों का ब्यौरा मेधा सॉफ्ट से हटाया जा रहा है ताकि उन्हें किसी योजना का लाभ न मिल पाए।
पूर्णिया पटना की हवा सबसे खराब, AQI 350 पार। Bihar में तापमान में गिरावट का दौर शुरू हो गया है। इसके साथ ही शहरों की हवा में भी बदलाव आने लगा है। बता दें कि प्रदेश के कई जिलों की हवा जहरीली हो गई है, जिसमें सबसे ज्यादा बुरा हाल Bihar की राजधानी पटना और पूर्णिया का है, जहां पटना का AQI तीन सौ बावन दर्ज किया गया तो वहीं पूर्णिया का AQI तीन सौ तिरानवे दर्ज किया गया है। वहीं इसके अलावा छपरा का AQI तीन सौ चार, मुजफ्फरपुर का AQI तीन सौ पंद्रह, गया का AQI तीन सौ तीस, आरा का AQI तीन सौ पाँच, राजगीर का AQI तीन सौ पैंतालीस, भागलपुर का AQI तीन सौ बाईस, सहरसा का AQI तीन सौ बीस, बेगूसराय का AQI दो सौ इकसठ, मोतिहारी का AQI दो सौ चौहत्तर, किशनगंज का AQI एक सौ साठ, हाजीपुर का AQI दो सौ दो, सासाराम का AQI एक सौ तिरपन और Bihar शरीफ का AQI चौरासी दर्ज किया गया। बता दें कि ये आज सुबह आठ बजे तक का AQI दर्ज किया गया है। CM Nitish ने मंदिरों और कब्रिस्तानों को लेकर दिए कड़े आदेश। बीते दिन मंगलवार को ही समीक्षा बैठक में Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा अधिकारियों को दो टूक आदेश देते हुए कहा गया कि हर हाल में कानून व्यवस्था की स्थिति को ठीक रखा जाए, गड़बड़ी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। इसके साथ उन्होंने कहा कि जिन मंदिरों और कब्रिस्तानों की घेराबंदी नहीं कराई गई है उसे जल्द से जल्द घेराबंदी करवाया जाए। प्रदेश में कई आइकॉनिक भवन बनाए गए हैं, कई नए सरकारी भवन बने हैं, उनका रखरखाव पर ध्यान दिया जाए। स्कूलों में पठन पाठन ठीक ढंग से कराएं, अभिभावकों को प्रेरित करें कि वे अपने बच्चों को नियमित रूप से स्कूल भेजें। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते दिन हुए समीक्षा बैठक में मुख्य सचिव व डीजीपी समेत कई विभाग के अधिकारी मौजूद रहे। tunnel में फंसे Bihar के पांच मजदूरों को लेकर आई बड़ी अपडेट। आपदा प्रबंधन विभाग के द्वारा उत्तराखंड के उत्तरकाशी tunnel में फंसे मजदूरों को बचाने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन में लगे उत्तराखंड के अधिकारियों और वहां मौजूद मजदूरों के परिजनों से बात कर जानकारी दी गई है कि Bihar के सभी पांच मजदूर जो tunnel में फंसे हैं वो सुरक्षित है। बता दें कि विभाग की ओर से पहली बार राज्य के सभी मजदूरों का पता भी जारी किया गया है, जिसके तहत इन पांच मजदूरों में भोजपुर जिला सहार प्रखंड के पेउड़ निवासी सबाह अहमद, सारण जिला एकमा प्रखंड के खजुआन निवासी सोनू शाह, बांका जिला कटोरिया प्रखंड के तेतरिया निवासी वीरेंद्र किस्कू, रोहतास जिला तिलौथ प्रखंड के चंदनपुरा निवासी सुशील कुमार और मुजफ्फरपुर सरैया के गिंजास मठ टोला निवासी दीपक कुमार के नाम शामिल हैं। Kahalgaon और Farakka से बिजली लेगा Bihar. ऊर्जा मंत्रालय की पूर्वी क्षेत्र विद्युत समिति के आदेश पर Bihar विद्युत विनियामक आयोग के द्वारा मुहर लगाते हुए बिजली कंपनियों को सूबे के Farakka और Kahalgaon की सरेंडर की गई तीन उत्पादन इकाइयों से एक सौ उनसठ मेगावाट बिजली खरीद की मंजूरी दे दी गई है। बता दें कि उपरोक्त परियोजनाओं से यह बिजली सीईआरसी यानी कि केंद्रीय विद्युत विनियामक आयोग द्वारा पहले से अनुमोदित दर पर उपलब्ध होगी। मालूम हो कि इसको लेकर Bihar विद्युत विनियामक आयोग के सदस्य अरुण कुमार सिन्हा और सदस्य पीएस यादव की बेंच के द्वारा इससे जुड़ी कंपनियों की याचिका पर निर्णय देते हुए कहा गया कि याचिकाकर्ताओं को Farakka के स्टेज वन और स्टेज टू इकाई से एक सौ सात दशमलव सात पाँच एक मेगावाट और एनटीपीसी की Kahalgaon इकाई से इक्यावन दशमलव पाँच दो शून्य मेगावाट चौबीस घंटे उपलब्ध कराई जाएगी। मालूम हो कि Farakka और Kahalgaon की तीन उत्पादन इकाइयों से करीब आठ सौ पचास मेगावाट बिजली एक महीने पहले ही सरेंडर कर दी गई थी। अश्लील फोटो भेज महिला ने पूर्व मंत्री से मांगे 50 लाख रुपए। RJD नेता और पूर्व शिक्षा मंत्री वृषिण पटेल को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल पूर्व मंत्री को एक महिला के द्वारा व्हाट्सएप पर अश्लील फोटो भेज धमकी देते हुए 50 लाख रुपए की मांग की गई है, जिसके बाद अब इस मामले को लेकर पूर्व मंत्री के द्वारा ईओयू में लिखित शिकायत दर्ज करवाई गई। बता दें कि आरोपी महिला कई बार उनसे मिल भी चुकी है। इस बारे में पूर्व मंत्री के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस महिला से उनकी मुलाकात करीब दो महीने पहले मेरे आवास कदम कुआं पर हुई थी, जहां वो मुझसे मिलने आई थी और एमएलए बनने की बात की थी, लेकिन जब मैं सभी बातों को नजरअंदाज कर दिया तो मेरे मोबाइल पर एडिटेड अश्लील फोटो भेजा गया और मेरे राजनीतिक करियर को खराब करने की धमकी दी गई। फिलहाल इस मामले को लेकर साइबर थाना के द्वारा जांच पड़ताल की जा रही है। वहीं इन सबके अलावा यह भी कहा जा रहा है कि वह महिला के आवास पर भी गए थे, जहां दो लड़कियों के द्वारा उनके साथ अश्लील हरकत की गई थी, जिसके बाद पूर्व मंत्री वहां से निकल गए थे। Amit Katyal को भेजा गया न्यायिक हिरासत में। जमीन के बदले नौकरी घोटाला मामले को लेकर दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट के द्वारा सुनवाई करते हुए राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के करीबी Amit Katyal को 5 दिसंबर तक के लिए न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। मालूम हो कि इससे पहले Amit Katyal को 16 नवंबर तक के लिए केंद्रीय एजेंसी की हिरासत में भेजा गया था। हालांकि बाद में कोर्ट के द्वारा हिरासत की तारीख को आगे बढ़ा दिया गया था। बता दें कि Amit Katyal गिरफ्तारी ईडी के द्वारा ग्यारह नवंबर को किए गए थे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Amit Katyal कारोबारी है और इनकी कंपनी का नाम जमीन के बदले नौकरी मामले में मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर सामने आया था। MLA श्रेयसी सिंह की मुख्यमंत्री को सलाह। Bihar में बढ़ रहे अपराध और जमुई में वकील के मुंशी की सरेआम गोली मारकर हत्या किए जाने के मामले को लेकर Bihar की जमुई विधायक श्रेयसी सिंह के द्वारा Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar को सलाह दी गई है। उन्होंने कहा कि जमुई सहित पूरे Bihar में लॉ एंड ऑर्डर का मजाक उड़ाया जा रहा है। बहुत ही अफसोस होता है, कहीं भी प्रशासन सख्ती से काम नहीं ले रही, सख्त कार्रवाई नहीं कर रही है, इसलिए आपराधिक तत्वों का मन बढ़ा हुआ है। दिन दहाड़े गोली चलाई जा रही है। उन्होंने कहा कि जमुई जिले के अमरथ गाँव में वही घटना घटी है। घायल को हम लोगों ने अस्पताल पहुंचाया। वहां स्थिति को गंभीर देखते हुए पटना के पीएमसीएच के लिए रेफर करना पड़ा। उन्होंने कहा कि निश्चित रूप से मुख्यमंत्री से होम मिनिस्ट्री संभल नहीं रही तो उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए। गौतम गंभीर की आईपीएल में कोलकाता नाइट राइडर्स में हुई वापसी। आईपीएल की फ्रेंचाइजी कोलकाता नाइट राइडर्स के द्वारा भारतीय टीम के पूर्व ओपनर गौतम गंभीर को अगले सीजन के लिए मेंटर के रूप में अपने साथ जोड़ा गया है। इस बात की पुष्टि केकेआर के सीईओ वेंकी मैसूर के द्वारा की गई है। वहीं कोलकाता नाइट राइडर्स में अपनी वापसी पर गौतम गंभीर के द्वारा कहा गया कि मैं भावुक इंसान नहीं हूं और कई चीजें मुझे हिला नहीं पाती, मगर यह अलग है, जहां से सब शुरू हुआ वहां लौट रहा हूं। आज मेरा गला रूंधा हुआ है और मेरे दिल में आग है, क्योंकि मैं एक बार फिर पर्पल और गोल्ड जर्सी में बारे में सोच रहा हूं। मैं केकेआर ही नहीं बल्कि सिटी ऑफ जॉय में वापसी कर रहा हूं। मैं वापस आ गया हूं, मैं भूखा हूं, मैं नंबर तेईस हूं, आर्मी केकेआर। वहीं गौतम गंभीर की वापसी पर शाहरुख खान के द्वारा कहा गया कि गौतम गंभीर हमेशा से परिवार का हिस्सा रहा और यह हमारा कप्तान मेंटर के अलग अवतार में लौट रहा है। उनकी कमी खली और अब हम सभी का ध्यान चंदू सर और गंभीर के कभी हार नहीं मानने वाले बर्ताव व खेल भावना पर है। ये दोनों मिलकर टीम केकेआर के लिए जादू बिखेरेंगे। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, Bihar के किस जिले के करीब तीस हजार एक सौ निन्यानवे छात्र छात्राओं के नाम स्कूलों से काटे गए हैं? Option A Patna, option B Saran, option C Nawada, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी सारण। अगला सवाल, Farakka और Kahalgaon की सरेंडर की गई तीन उत्पादन इकाइयों से कितनी मेगावाट बिजली खरीद की मंजूरी दी गई है? ऑप्शन ए एक सौ उनसठ मेगावाट, ऑप्शन बी आठ सौ पचास मेगावाट, ऑप्शन सी सात सौ इक्यावन मेगावाट, ऑप्शन डी पाँच सौ बीस मेगावाट। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए एक सौ उनसठ मेगावाट। अगला सवाल, मुजफ्फरपुर जिला में स्कूलों से गायब रहने वाले कितने शिक्षकों के वेतन काटे गए हैं? ऑप्शन ए पंद्रह, ऑप्शन बी पचासी, ऑप्शन सी अंठावन, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी अंठावन। अगला सवाल, उत्तराखंड के उत्तरकाशी टनल में फंसे बिहारी मजदूरों के क्या नाम है? Option A Sonu Shah, option B Virendra Kisku, option C Sushil Kumar, option D इनमें से सभी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी इनमें से सभी। अगला सवाल, Bihar शरीफ का AQI कितना दर्ज किया गया है? ऑप्शन ए तीन सौ पंद्रह, ऑप्शन बी तीन सौ चार, ऑप्शन सी तीन सौ तीस, ऑप्शन डी चौरासी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी चौरासी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है राजकिशोर महतो, गोनर शर्मा, नुन्नू गोलू कुमार, अनवर करीम खान, संजीत कुमार, ऋषिकेश तिवारी, मोहम्मद फहीम, उमेश सिसदेव, मोहम्मद शकीर हुसैन, Nitish kumar, रविशंकर, कन्हैया कुमार, नंद कुमार सिंह, मदन कुमार, मोहित कृष्णन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Bihar के सरकारी स्कूलों में शिक्षकों और छात्रों की उपस्थिति बनी रहे, इसको लेकर सरकार की ओर से क्या-क्या कदम उठाए जाने चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देखना चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।